हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल UK study circle में। फ्रेंड्स, आज है 7 सितंबर और आज के इस वीडियो में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कल शाम तक के Current Affairs से related top 10 most important questions. उसके बाद हम बात करेंगे 5 सितंबर को पूछे गए सवाल पर और सबसे अंत में होगा क्वेश्चन ऑफ the day यानी आज का सवाल। फ्रेंड्स, आज के वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ देखने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ऐप को ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप इस चैनल को अपने टेलीग्राम ऐप पे UK study circle सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं आज के Current Affairs का वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी राज्य व्यापार सुधार कार्य योजना 2019 में उत्तराखंड का कौन सा स्थान रहा? इसके ऑप्शंस हैं ए दसवां, बी आठवां, सी ग्यारहवां या डी तेरहवां। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी ग्यारहवां स्थान। उद्योग व आंतरिक व्यापार विभाग द्वारा तैयार इस रिपोर्ट को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा जारी किया गया और इसमें पहले नंबर पर है आंध्र प्रदेश, दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश और तीसरे नंबर पर है तेलंगाना। उत्तराखंड का इसमें ग्यारहवां स्थान रहा और दिल्ली रही बारहवें स्थान पर। कारोबार सुगमता के लिहाज से उत्तर प्रदेश ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया। पिछले वर्ष इसका बारहवां स्थान था और इस बार दूसरा स्थान है। फ्रेंड्स, इस रिपोर्ट में परमिट, श्रम कानून, पर्यावरण पंजीकरण, सूचना तक पहुंच, जमीन उपलब्धता और सिंगल विंडो सिस्टम मानदंडों पर आकलन किया जाता है। उत्तराखंड राज्य पिछले वर्ष की रिपोर्ट में भी ग्यारहवें स्थान पर ही रहा था। बढ़ते हैं आज के दूसरे क्वेश्चन की तरफ। शिक्षक दिवस के अवसर पर उत्तराखंड से किन्हें राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसके ऑप्शंस हैं A Kevalanand Kandpal, B Sudha Painyuli, C Ramesh Chandra या डी ऑप्शन ए और बी दोनों। तो फ्रेंड्स, इस बार राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार से केवलानंद कांडपाल और सुधा पैन्यूली दोनों ही को सम्मानित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही आंसर होगा। शिक्षक दिवस के अवसर पर 5 सितंबर को महामहिम राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा 47 शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इस पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठावन उनसठ में की गई थी। उत्तराखंड से यह सम्मान प्राप्त करने वाले केवलानंद कांडपाल राज्य की उच्चतर माध्यमिक विद्यालय कपकोट के प्रधानाध्यापक हैं। बालिका शिक्षा में इनका विशेष योगदान रहा है और ये शैलेश मटियानी पुरस्कार भी इससे पहले प्राप्त कर चुके हैं। उत्तराखंड से सम्मान प्राप्त करने वाली दूसरी शिक्षिका सुधा पैन्यूली एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय कालसी की उप प्रधानाचार्य हैं।
और देश में एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालयों में राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली महिला हैं। इसलिए ये क्वेश्चन, ये जो फैक्ट है वो परीक्षा के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है। आज का अगला क्वेश्चन है, खबरों में रही सिक्योर हिमालय परियोजना निम्न में से किसके सहयोग से चलाई जा रही है? इसके ऑप्शंस हैं A UNEP, B UNDP, C WWF या डी यूनेस्को। तो फ्रेंड्स, यह परियोजना यूएनडीपी यानी यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा चलाई जा रही है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम UNDP के तहत देश के चार हिमालयी राज्यों में यह योजना 2 अक्टूबर 2017 से चलाई जा रही है। ये चार राज्य हैं उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर और सिक्किम। ये एक छह वर्षीय योजना है जो 2017 से 2023 तक चलाई जाएगी। इसके तहत पहली बार स्नो लेपर्ड यानी हिम तेंदुओं की गणना भी कराई जा रही है। इस योजना के तहत ही देश का पहला snow leopard conservation centre Gangotri national park Uttarkashi में बनाया जाएगा। अगला सवाल है, खबरों में रहा तुंगनाथ मंदिर उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? इसके ऑप्शंस हैं A Chamoli, B Pithoragarh, C Uttarkashi या डी रुद्रप्रयाग। तो फ्रेंड्स, तुंगनाथ मंदिर उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में है, तो इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी। फ्रेंड्स, तुंगनाथ मंदिर रुद्रप्रयाग जिले में चंद्रशिला पर्वत शिखर पर स्थित है और यह उत्तराखंड में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित मंदिर है। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई 3680 मीटर है। पंचकेदार में यह तृतीय केदार है और यहाँ पर शिव के हाथ की पूजा होती है। इस मंदिर का शीतकालीन आवासीय स्थल मक्कू मठ है और तुंगनाथ मंदिर जाने का पैदल मार्ग चोपता बुग्याल से शुरू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय जल आयोग सेंट्रल वाटर कमीशन सीडब्ल्यूसी का गठन किस वर्ष हुआ था? इसके ऑप्शंस हैं ए 1940, बी 1945, सी 1965 या डी 1970। फ्रेंड्स, सीडब्ल्यूसी का गठन 1945 में हुआ था, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, केंद्रीय जल आयोग यानी सेंट्रल वाटर कमीशन सीडब्ल्यूसी की स्थापना 1945 में की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। इस आयोग को बाढ़ नियंत्रण, सिंचाई, पेयजल आपूर्ति आदि कार्य सौंपे गए हैं। हाल ही में बाढ़ पूर्वानुमान के लिए केंद्रीय जल आयोग और गूगल के बीच एक समझौता हुआ है। इस समझौते के तहत गूगल के माध्यम से विभिन्न क्षेत्रों में लोगों को सार्वजनिक सूचनाएं भेजी जाएंगी। केंद्रीय जल आयोग देश के 123 बांधों और जलाशयों के जल स्तर की निगरानी भी रखता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा डॉल्फिन को IUCN की रेड लिस्ट में किस श्रेणी में रखा गया है? इसके ऑप्शंस हैं A least concern, B endangered, C threatened या डी नन ऑफ these. तो फ्रेंड्स, गंगा डॉल्फिन को IUCN की रेड लिस्ट में रखा गया है एंडेंजर्ड स्पीसीज में, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। फ्रेंड्स, IUCN यानी International Union for Conservation of Nature, यह प्राकृतिक संपदा और जीव जंतुओं के संरक्षण के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संघ है और इसकी रेड लिस्ट में गंगा डॉल्फिन को एंडेंजर्ड स्पीसीज में रखा हुआ है। भारत में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा 15 अगस्त 2020 को प्रोजेक्ट टाइगर और प्रोजेक्ट एलिफेंट की तर्ज पर प्रोजेक्ट डॉल्फिन की घोषणा की गई है। गंगा में पाई जाने वाली डॉल्फिन सौंस के नाम से प्रसिद्ध है। गंगा डॉल्फिन गंगा, ब्रह्मपुत्र, सिंधु, मेघना नदी अपवाह तंत्र में पाई जाती है। इस तंत्र में भारत, नेपाल और बांग्लादेश शामिल हैं। गंगा डॉल्फिन का वैज्ञानिक नाम प्लेटेनिस्टा गैंगेटिका है। भारत सरकार द्वारा इसे 5 अक्टूबर 2009 को राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया है। संकटग्रस्त प्रजाति होने के कारण इसे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की सूची एक में शामिल किया गया है। बिहार के भागलपुर जिले में स्थित विक्रमशिला गैंगेटिक डॉल्फिन अभ्यारण्य को लुप्तप्राय गैंगेटिक डॉल्फिन के लिए संरक्षित क्षेत्र के रूप में नामित किया गया था। फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का सातवां क्वेश्चन है, भारत से बाहर पहला योग विश्वविद्यालय किस शहर में स्थापित है? इसके ऑप्शंस हैं A Paris, B Nairobi, C Los Angeles या फिर डी जेनेवा। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C Los Angeles. America के लॉस एंजलिस में स्थापित यह योग विश्वविद्यालय भारत के बाहर पहला योग विश्वविद्यालय है और इस विश्वविद्यालय का पूरा नाम है विवेकानंद योग विश्वविद्यालय। जून 2020 में छठवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन और विदेशी मामलों पर स्थायी समिति के अध्यक्ष पीपी चौधरी ने संयुक्त रूप से इसकी शुरुआत की थी। इसके पहले चेयरमैन एच आर नागेंद्र हैं और इसके पहले अध्यक्ष हैं श्री श्रीनाथ। अब इसमें ऑनलाइन योग कक्षाएं भी चलाई जा रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the little book of green nudges नामक प्रकाशन किसके द्वारा जारी किया गया है? इसके ऑप्शंस हैं A UNDP, B WHO, C UNEP या डी यूएनओ। फ्रेंड्स, यह प्रकाशन जारी किया गया है यूएनईपी यानी यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी।
संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम द्वारा दुनिया भर के छात्रों को पर्यावरण के अनुकूल आदतों और हरियाली जीवन शैली अपनाने के लिए प्रोत्साहित करने हेतु the little book of green nudges नामक प्रकाशन जारी किया गया है। फ्रेंड्स, यूएनईपी की स्थापना 5 जून 1972 को की गई थी। इसका मुख्यालय केन्या के नैरोबी में है और वर्तमान में इसके डायरेक्टर हैं इंगर एंडरसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल डे ऑफ चैरिटी कब मनाया जाता है? इसके ऑप्शंस हैं ए दो सितंबर, बी दस सितंबर, सी पाँच सितंबर या डी बारह सितंबर। Friends, international day of charity मनाया जाता है पाँच सितंबर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। मदर टेरेसा के निधन की वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए यूनाइटेड नेशंस द्वारा 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस के रूप में घोषित किया गया। मदर टेरेसा मूल रूप से आयरिश थी और उन्नीस सौ उनतीस में वे भारत आई। यहाँ गरीब असहायों की मदद के लिए 7 अक्टूबर 1950 को उन्होंने कोलकाता में मिशनरी ऑफ चैरिटीज की स्थापना की। 1951 में मदर टेरेसा को भारत की नागरिकता मिली। उन्नीस सौ उनासी में इन्हें शांति का नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। 1980 में भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से इन्हें सम्मानित किया गया और 5 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को मदर टेरेसा का देहांत हो गया। आज का दसवां और अंतिम क्वेश्चन है, इंदिरा नेवी युद्धाभ्यास भारत और किस देश के बीच होता है? इसके ऑप्शंस हैं ए चीन, बी रूस, सी अमेरिका या D Japan. Friends, Indira navy युद्धाभ्यास किया जाता है भारत और रूस के मध्य, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। यह युद्धाभ्यास भारतीय नौसेना और रूसी नौसेना का द्विवार्षिक रूप से आयोजित किया जाने वाला युद्धाभ्यास है। इंदिरा नेवी का यह ग्यारहवां संस्करण था और इसे बंगाल की खाड़ी में आयोजित किया गया। फ्रेंड्स, यहां पर हम याद करते हुए चलते हैं कि रूस की राजधानी मॉस्को है। यहाँ के वर्तमान राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन और रूस की मुद्रा है रूबल। क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे बड़ा देश है रूस, जो कि एशिया और यूरोप में विस्तृत है। फ्रेंड्स, अब बारी है 5 सितंबर के Current Affairs के दौरान पूछे गए क्वेश्चन की। ये क्वेश्चन था, विंसर वन्य जीव विहार कितने वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है? और UK study circle के व्यूअर्स में से जिन्होंने इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया उनके नाम हैं अनिल सिंह बोहरा, जीवन जोशी, हर्षु पंत, प्रीति नेगी, सुरभि कुकरेती, पूनम पंत, दीप दीप बेडवाल, विजय विकराज सिंह, क्रिएटिव थिंग्स, विनीता एरी, संजीव कुमार, सुनील बिस्ट और लर्न कैम्प। फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को बहुत बहुत बधाई और हार्दिक शुभकामनाएं। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए सैंतालीस वर्ग किलोमीटर।
बिनसर वन्यजीव विहार उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले में स्थित है। इसे 1988 में स्थापित किया गया था और इसका क्षेत्रफल 47 वर्ग किलोमीटर है। फ्रेंड्स, अब अंत में बारी है क्वेश्चन ऑफ द डे यानी आज के क्वेश्चन की। आज का क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य के संदर्भ में मुरखली क्या है? इसके ऑप्शन हैं ए लोकगीत, बी लोक नृत्य, सी आभूषण या डी इनमें से कोई नहीं। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर आपने रोज की तरह हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर देना है। आज का यह वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के स्टडी ग्रुप में इसे शेयर भी कीजिएगा ताकि इस वीडियो का लाभ आपके फ्रेंड्स को भी मिल सके। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे हमारी अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको रेगुलर मिलते रहें और हमारी कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो आपसे मिस ना हो। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।